Hello Friends, इस वीडियो में हम स्ट्रिंग के दो और फंक्शंस पढ़ेंगे। ये वाले जो ब्लू वाले फंक्शंस हैं ये सारे हम पढ़ चुके हैं। इसका कलर मैंने इसलिए ब्लू कर दिया कि ये सारे फंक्शंस हम पढ़ चुके हैं ऑलरेडी। तो आज की वीडियो में हम दो फंक्शंस पढ़ेंगे, strcat और strncat। ये फंक्शंस क्या काम करते हैं, ये जो strcat function है ये क्या काम करता है कि ये दो स्ट्रिंग्स को आपस में जोड़ता है। ठीक है, strncat भी सेम यही काम करता है, लेकिन इस, इसके अंदर हम नंबर्स देते हैं कि कितने नंबर्स को हम जोड़ना चाहते हैं, कितने करैक्टर्स को हम पहले वाले स्ट्रिंग के साथ जोड़ना चाहते हैं। तो इसको हम कंपाइलर में देखते हैं प्रैक्टिकली अप्लाई करके, तो उसमें हमें अच्छे से समझ आएगी। तो मैं अपना कंपाइलर ओपन कर लेता हूँ। ये रहा फ्रेंड हमारा कंपाइलर और इसके अंदर हम फंक्शंस अप्लाई करके देखेंगे strcat और strncat। strcat function क्या करता है कि दो स्ट्रिंग्स को आपस में जोड़ता है। ठीक है, इसके लिए हमारे पास दो स्ट्रिंग्स होने चाहिए। मैं यहाँ पे चार एस टी आर वन और यहाँ पे साइज़ दे देता हूँ स्ट्रिंग का टेन और इसके बाद इसकी वैल्यू दे देता हूँ ए एम वेब। ठीक है, इसके बाद मैं एक और स्ट्रिंग ले लेता हूँ एस टी आर टू नाम से और इसके अंदर भी साइज़ टेन दे देता हूँ और इसकी वैल्यू दे देता हूँ टेक ए एम वेब। हमारा ये जो फर्स्ट वाला स्ट्रिंग है इसके अंदर वैल्यू ए एम वेब और सेकंड वाला स्ट्रिंग है इसके अंदर value A M sorry tech. ठीक है, अब मैं प्रिंट ऑफ करवा लेता हूँ परसेंटेज एस और यहाँ पे एस टी आर वन को, sorry S T R one, string one के अंदर जो कुछ भी है वो हमें डिस्प्ले करवाओ, ये मैंने लिखा हुआ है यहाँ पे प्रिंट एफ में। तो स्ट्रिंग वन में क्या है, ए एम वेब। इसको कंपाइल एंड रन करेंगे तो ये देखें स्ट्रिंग वन में जो भी है हमें डिस्प्ले हो रहा है। अगर हम यहाँ पे S T R cat function use कर लेते हैं, एस टी आर कैट, इसके अंदर हमें क्या करना पड़ता है, एक हमें दो स्ट्रिंग्स देने पड़ते हैं, एस टी आर वन और एस टी आर टू। ठीक है, ये जो S T R cat function है ये क्या करेगा, ये स्ट्रिंग वन जो है ये तो पूरा ही रहेगा, स्ट्रिंग टू से जो भी करेक्टर इसको मिलेंगे ये स्ट्रिंग वन के साथ जोड़ देगा, स्ट्रिंग वन के साथ अटैच कर देगा। तो ए एम वेब ये जो है फर्स्ट स्ट्रिंग के अंदर है ए एम वेब और सेकंड स्ट्रिंग के अंदर है टेक। ठीक है, तो ये क्या करेगा, ये दोनों को इकट्ठा करके हमें रिजल्ट देगा। तो मैं इसको कंपाइल एंड रन करता हूँ तो देखिए friend A am webtech. अगर आप इस तरह से इसको लिख सक लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि इसको ऐसे लिखें, प्रिंट एफ के बगैर लिखें एस टी आर कैट, तो इसके अंदर एस टी आर वन हम दे देते हैं और एस टी आर टू, ये फिर भी वही सेम काम करेगा। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं S T R one. तो ये क्या करेगा, ये एस टी आर टू के अंदर जो भी वैल्यूज़ हैं उसको एस टी आर वन के अंदर स्टोर कर देगा, यहाँ पे ए एम वेब के आगे, ठीक है। ए एम वेब भी जो है इसके अंदर ही रहेगा और इसके आगे ये टेक को भी यहाँ पे अटैच कर देगा। तो अब मैं इसको कंपाइल एंड रन करता हूँ तो देखिए फ्रेंड एस टी आर वन के अंदर हमारे पास सिर्फ है ए एम वेब, लेकिन ये S T R cat function के थ्रू इसके जितने भी करैक्टर्स थे वो सारे एस टी आर वन के साथ अटैच हो गए। मैं इसको कंपाइल एंड रन करता हूँ तो देखिए फ्रेंड, सॉरी यहाँ पे एक हमें एरर मिल रहा है। एरर इसलिए मिल रहा है कि यहाँ पे हमने कॉलन नहीं था लिखना, यहाँ पे सेमी कॉलन लिखना था। तो अब मैं इसको कंपाइल एंड रन करता हूँ तो देखिए फ्रेंड रिजल्ट आ रहा है A M web tech. S T R cat function के थ्रू स्ट्रिंग वन का जो डाटा था और स्ट्रिंग टू का जो डाटा था ये दोनों अटैच हो गए। स्ट्रिंग वन में वही डाटा रहेगा, स्ट्रिंग वन में सारे वही करैक्टर्स रहेंगे, लेकिन S T R cat function के थ्रू स्ट्रिंग टू के अंदर जितना डाटा था या फिर जितने करैक्टर्स थे वो भी सारे स्ट्रिंग वन के अंदर स्टोर हो जाएंगे। अब हम देखते हैं S T R N cat. S T R N cat function क्या करता है, यहाँ पे मैं इसको ख़त्म करता हूँ S T R N cat, और यहाँ पे हमें फिर से वही दो स्ट्रिंग्स देने पड़ेंगे, एस टी आर वन और एस टी आर टू, और इसके साथ हमें नंबर्स भी देने पड़ेंगे, यानी कि कितने करैक्टर्स हम फर्स्ट स्ट्रिंग के साथ जोड़ सकते हैं, यानी कि हम सेकंड स्ट्रिंग से कितने करैक्टर लेके फर्स्ट स्ट्रिंग के साथ जोड़ें। तो यहाँ पे मैं चाहता हूँ कि सिर्फ दो करैक्टर्स को हम जोड़ें फर्स्ट स्ट्रिंग के साथ। तो ये क्या करेगा कि A M web tech, A M web तो ये सही ऐसे ही रहेगा, ये सेकंड स्ट्रिंग के सेकंड स्ट्रिंग से दो फर्स्ट वाले करैक्टर लेके यहाँ पे अटैच कर देगा वेब के साथ, ठीक है। इसको कंपाइल एंड रन करते हैं तो देखिए फ्रेंड रिजल्ट आ रहा है ये ए एम वेब और टी ई, ये वाले जो लास्ट वाले दो करैक्टर्स हैं ये सेकंड स्ट्रिंग से आ रहे हैं, ठीक है फ्रेंड। अगर मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे दो की बजाय तीन करैक्टर्स अटैच करवाने हैं तो तीन करैक्टर्स को हम अटैच करवा के देख सकते हैं। ये देखिए ए एम वेब टेक, और अगर चार करैक्टर्स, जितने भी करैक्टर्स हम अटैच करना चाहते हैं, जोड़ना चाहते हैं फर्स्ट स्ट्रिंग के साथ, तो वो हमें यहाँ पे नंबर देने पड़ेंगे कि इतने करैक्टर्स हम फर्स्ट स्ट्रिंग से के साथ जोड़ना चाहते हैं। और एक बात याद रखनी है कि ये हमेशा इस वाले स्ट्रिंग से वैल्यू लेके इसके साथ जोड़ेगा। ये क्या करेगा, सेकंड वाले स्ट्रिंग से वैल्यू लेके फर्स्ट के साथ जोड़ेगा, चाहे वो S T R N cat है और या फिर एस टी आर कैट है। तो ठीक है फ्रेंड, आज की वीडियो में बस इतना ही है।